नमस्कार सद्गुरू, लिंग भैरवी मंदर में होने वाली औरा के शुद्धी करण की प्रक्रिया का क्या महत्व है और नीम के पत्तो और दीपक का उप्योग क्यों किया जाता है? हर वो चीज जो आप है औरा उसकी एक सूक्षम अभी व्यक्ति है अगर आप किसी व्यक्ति की औरा को देखें तो आप उसकी शारिरिक सेहत, मानसिक सेहत, कार्मिक धाचा एक तरह से उसका अतीत और वर्तमान सपश्ट रूप से जान सकते हैं अगर वो बेवकूफ है तो उसक आपका भविश्य भी हाँ अगर आप बेवकूफ हैं केवल तभी हम आपका भविश्य बता सकते हैं वरना हम सिर्फ आपका अतीत ही बता पाएंगे तो और आपके अपनी ही एक अभी व्यक्ति है भौतक शरीर से सूक्षम अभी व्यक्ति इसे साफ रखना अच्छा है क्या आपके शरीर को साफ रखना अच्छा है अगर आपको समझ ना है तो आपके पास बेठे लोग तो समझती हैं कि अच्छा है अपने शरीर को साफ रखना अच्छा है अपने दिमाग को साफ रखना अच्छा है आप से जुड़ी हर चीज को साफ रखना अच्छा है क्योंकि मैं आपको स्वच्छता का पाठ पढ़ाने की कोशिश नहीं कर रहा हूं मैं यह कह रहा हूं कि अगर हम किसी चीज पर काम करना चाहते हैं तो सबसे पहले हम उसे शुद्ध करते हैं अगर आप किसी चीज को एक उची संभावना तक ले जाना चाहते हैं तो पहले उसे शुद्ध करना होगा शुद्धी करण के बिना आप उसे मौजूदा स्थिती से बहतर स्थिती तक नहीं ले जा पाएंगे तो आपके शरीर को शुद्ध करने के लिए और आपके मन को शुद्ध करने के लिए हमने आपको बहुत सारे तरीके सिखाए हैं साधना हैं, भोजन, ये, वो, कई सारे आयाम अपने शरीर और दिमाग को शुद्ध रखने के लिए और एक अभिव्यक्ती है इसके अपने आप में कोई उपस्थिती नहीं होती लेकिन अगर आप साधना कर रहे हैं और अपने सिस्टम को सुधार रहे हैं तो कल आपने क्या अभिव्यक्त किया था या दस साल पहले आपने क्या अभिव्यक्त किया था हो सकता है, ये आपके आसपास ही लटकता रहें और आप जो बनना चाहते हैं उसमें बाधा डालें तो उससे शुद्ध किया जा सकता है कि आपने कभी गौर किया है कि जब आप शावर लेते हैं या नहाते हैं जैसे हम भारत में कहते हैं जो डुपकी लगाना नहीं है बल्कि आप अपने शरीर पर पानी डालते हैं जब आप पानी को अपने उपर से बहने देते हैं तब आप सिर्फ अपने शरीर की सफाई नहीं करते यानि सिर्फ तवचा की सफाई नहीं करते कुछ और भी है जो साफ होता है मान लेते हैं कि आप बहुत गुस्से में हैं परिशान हैं और आपके अंदर बहुत बेचैनी चल रही है आप बस जाते हैं और नहा कराते हैं आपको लगता है कि मानो सारी बक्वास एक तरह से धुल गई हो तो नहाने से सिर्फ आपके शरीर की तवचा ही साफ नही होती कुछ हद तक आप अपनी औरा को भी साफ कर सकते हैं क्योंकि जिसे आप शरीर कहते हैं वो पांच तत्वों की एक अभिव्यक्ती या उनका एक खेल है तो आप पानी से स्नान कर सकते हैं इसी तरह आप वायूस्नान भी कर सकते हैं आपको ये देखना चाहिए मान लीजिए कि एक मंध हवा चल रही है आप बस जाकर यूँ खड़े हो गए आप पतले कपड़े पहन कर बस यूँ खड़े हो गए कुछ देर बाद आपको लगेगा क्या आपने गौर किया है क्या आपने गौर किया है आप तरो ताजा महसूस करते हैं ऐसा लगता है कि आप पार दर्शी हो गए हैं और वस उड़ जाना चाहते हैं हवा ये कर सकती है बस उसका वेग सही होना चाहिए तापमान वगरे भी सही होना चाहिए अगर सब सही रहा तो आप देखेंगे कि हवा आपको शुद्ध करती है ये वायू स्नान है हम आपको मिट्टी का स्नान भी करा सकते हैं अगर आप रिजुविनेशन सेंटर में जाते हैं तो वो आपको मिट्टी का स्नान करवाते हैं ऐसे ही हम आपको अगनी स्नान भी करा सकते हैं. तो मंदर में जो किया जाता है, वो है अगनी स्नान. क्योंकि आप तो जानते ही हैं, कि वो भैरवी हैं. आप बस अगनी स्नान कीजिए. बेशक आप उसे अपने शरीर पर उडेल नहीं सकते. आप एक खास तरीके से अपने शरीर की औरा को स्पर्श करते हैं. आपकी औरा में कई पैटर्न्स चलते रहते हैं. अगर आप अगनी को इंट्रैक्स पर चलाते हैं, तो आप देखेंगे, कि अचानक आप चमकदार और साफ महसूस करेंगे. आपको पता ही होगा, भारत में ये चीज़े आम हैं, आपके घरों में आपकी दादी, नानी आपकी नजर उतारा करती थी. ये औरा के शुद्धी है. शायद आप मेंसे कुछ की दादी, नानी इसे ठीक से करना जानती थी. कि इसे कैसे करना है, कुछ नहीं जानती थी, बस अंजाने में ऐसे वैसे करके कर देती थी अगर इसे ठीक से किया जाए, तो ये बहुत अच्छे से काम करता है अगर इसे बस यूँ ही कर दिया जाए, तो भी ये थोड़ा बहुत काम करता है बहुत बार आप लोगों ने देखा होगा कि बच्चे बीमार हैं और थोड़ी सी अगनी स्नान से वो ठीक हो जाते हैं क्या आपने देखा हैं? क्योंकि ये सिर्फ एक अगनी स्नान है और ये आपके सिस्टम पर असर डालता है तो मंदिर में क्लेश नाशन क्रिया के रूप में जो किया जाता है इसका मतलब है कि अशुधियों को नश्ट करने वाली क्रिया अंग्रेजी में यही औरा क्लेंजिंग है जो अशुधियों को औरा से दूर कर उसकी सफाई करती है ताकि शरीर बहतर ढंग से सांस ले सके और सेहत, खुशाली, मानसिक संतुलन और हर स्तर पर बहतर महसूस कर सके नीम, उन्होंने सिर्फ पत्ती का है इस्तिमाल किया मेरे ख्याल से उन्हें डंडी का भी इस्तिमाल करना चाहिए था नीम की डंडी बहुत फाइदेमंद है यह बहुत से लोगों को जगा देती है भारत में अगर आप किसी के वश्श में आ जाते हैं तो वो मार मार कर आपका भूत उतार सकते हैं नीम की डंडी से नीम शुद्धिकरण के लिए बहुत अच्छी होती है अगर आप सुभा सुभा नीम की गोली खाते हैं तो आपका पेट साफ रहेगा अगर आपको किसी भी तरह का इंफेक्शन हो जाता है तो वो इस देश में आपको हमेशा नीम की पत्यों के बिस्तर पर लेटाते हैं क्योंकि ये सिस्टम को बहुत अच्छे से साफ कर देता है और बहुत उर्जा देता है तो इस पत्ती में बहुत सारे औशधी गुण होते हैं और इसमें जबरदस्त प्रानिक स्पंदन होते हैं और ये इतनी कड़वी है कि आपके सारे भूत उतर जाएं